Hello Friends, आप से भी का सवागत है हमारे इस YouTube चैनल में आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं क्रिशी से रिलेटेड जो भी आपके कोच्चिन्स आपके एकजाम में आ सकते हैं जो भी आपके रिवाल इसन्स होए हैं क्रिशी से रिलेटेड एकरिकल्चर से जो भी आपके agriculture और farming से related questions हो सकते हैं उन सभी 25 questions को हम यहाँ पे देखेंगे तो आप इस वीडियो को last तक जरूर देखिए अगर आपका exam आने वाले time में है तो साथी साथ ऐसे ही और भी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को subscribe जरूर किजिए और subscribe करने के बाद इस bell icon पे click करें ताकि हम जो भी वीडियोज अप्लोड करें उसके आपको notifications time to time मिलती रहे और आप हमारी एक भी वीडियो मिस ना करें तो चलिए start करते हैं हमारा सबसे पहला question कह रहा है कि नीली करांती किस से संबंदी थे नीली करांती यानि blue revolution के बारे में पूछ रहा है कि ये किस चीट से संबंद रखती है आपके चार options दिये गए अगर आपको इसका answer पता है तो आप इसका answer हमें comment box में comment जरूर करो और इसके सासत मैं आपको ये भी बता दू कि आप सारे question को सबसे पहले सोचो कि आप खुद से इसका answer से दे सको तो चलिए देखते हैं सबसे पहला कर रहा है नीली करांती के बारे में तो नीली करांती जो है वो आपका किस चीट से संबंद रहे तो नीली करांती जो है मतस से उत्पादन से संबंद रहे याने की option number C next है इसी तरीके से नीली लीखित में से किस छेतर को भारत का चावल का कटोरा कहा जाता है आपको नीचे चार options दिया गया है पुछ रहा है इन में से किसे भारत का चावल का कटोरा कहा जाता है तो चलिए देखते हैं हम भारत का चावल का कटोरा किसे कह सकते हैं तो वह आपका कहा जाता है mote rна जो डेल्टा है क्रिश्न गुदावरी नदीटा घट journée कते हैं चावल का कटोरा और किस चावल और भारत का धानी बंडार की रूप में जाना जाता उपर हमने चाफल का कात्रोडונהείक डेखा कृृषि अब आपसे पूछ रहा है कि भारत का धानी बंडार हम किसे कहेंगे तो अगर हम बात करते हैं भ़ारत की geç S 123 नमर बींग० Τ हरित क्रांती का अर्थ क्या है बोल रहे ग्रीन रिवाल्यूशन का अर्थ क्या है तो आपके चार ओप्संस दिये गए हैं तो अगर बात करते हरित क्रांती की तो ये कोई आपका क्रिशक क्रांती नहीं है समाजिक वानिकी भी नहीं है व्रिक्षा रोपन भी नहीं है ये जो हरित क्रामती है वो क्रिशी के आधूनिक वीधियों का उपयोग कर प्रती एकर फसल की उपज को बढ़ाना ही इसका अर्थ है कि जो भी आधूनिक वीधियां आपकी आती है उसका उपयोग कर आप प्रती एकर फसल की उपज को बढ़ाएंगे तो आपका जाएगा option number D के साथ नेक्स इसे तरीके से question number 5 है कि पाकिस्तान की राजधानी कहा है आप से पुछ रहा है capital of Pakistan तो पाकिस्तान की जो राजधानी है वो आपकी होती है इसलामाबाद यहां से अगर और भी बात करें तो इसकी currency क्या होती है तो जो आपकी इंडिया की currency होती है यानी रूपी फिर बात करें यहां के prime minister के बारे में तो वो है आपके इमधान खान next बात करें तो भारत में हरित क्रांती का जनक किसे माना जाता है उपर हमने देखा कि हरित क्रांती किस चीज से related है तो वो आपके क्रिशी के आधूनिक वीधियो का उप्योग करके प्रतियकर जो फसल की उपज को बढ़ाते उससे related है तो इसके जनक के कौन कहे जाते हैं ग्रेन रिवालुशन के जनक के तो वो है आपके डॉक्टर M.S. स्वामी नाथन यानि की option number B next है आपका question number 7 भारत में operation flood कारिकरम का प्रारंब कब हुआ operation flood जो है वो आपके किस चीज से related है तो आपके दूद उत्पादन से related है तो इस जो आपका कारिकरम चलाए गया operation flood इसका प्रारंब कब हुआ था तो अगर बात हम करते है operation flood की तो इसकी जो शुरुवात हुई थी वो हुई थी आपके 1970 इस भी में यानि की option number B next है इसी तरीके से आपसे पुछा है स्वेट क्रांथी स्वेट क्रांथी यानि की white revolution तो white revolution का सब्बंध किस से है उपर हमने देखा था नीली क्रांथी के बारे में कि मतस्यूत पादन से संबंध नित है तो स्वेट क्रांथी किस से संबंध रखता ह है तो स्वेट क्रांथी जो है अगर हम बात करते हैं तो दूदूध दूध पादन से संबंध रखता है यानि की option number B next है इसी तरीके से हमने देखा कि operation flood है उसकी सुरुआत हुई है 1970 इस भी में तो operation flood का संबंध किस से है तो operation flood का भी संबंध दूध दूध पादन से है यान कि option number C जिसे हम कहते हैं क्या तो स्वेट क्रांथी फिर हम से पूछा कि स्वेट क्रांथी के जनक किसे हम कह जाता है उपर हमने देखा था हरित क्रांथी के जनक के बारे में कि डॉक्टर MS स्वात्मी नाथन है फिर हम से पूछ रहा है कि स्वेट क्रांथी के जनक कौन है तो चार औहसे गया हरित क्रांति में से कौन से आगता है तू आगर हम बात करतें कि इनution से संबंद नहीं रखने की तो आपका कृれशे से संबंदित होता है फिर आप हम बात करतें अगर गुलाबी क्रांती की या टी कि ओर निकरन researching की तो गुलाबी क्रांती आपकी किस चीज से रिलेटेड है तो वह आपका जिंगा उत्पादन से रिलेटेड है यानि की और इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं गोल क्रांती यानि रॉन्ड रिवाल्यूशन के बारे में तो गोल क्रांती जो है आलू के उत्पादन से संबंद रखता है यानि की और नेक्स्ट है हमारा किस भारती ये राजी को चाय का उत्पादक राजी नहीं माना जाता है कर रह सबसे ज़्याद आपका चाय का उत्पाद है ने केरल में भी है पस्ची मंगाल में ही है लेकिन 36 गड़ में जो है चाय का उत्पाद नहीं होता है तो आपका उप्सन नमर डी के साथ चला जाएगा नेक्स्ट है भारत में निवलिखित में से कौन सा राजी देश का 70% से काफी वहां ही पैदा होती है तो वह है आपका करनाटक करनाटक में जो है आपका 70% से प्लस ही आपका कौफी का उत्पादन होता है फिर बात करें तो आपके पूछ रहा है question number 16 में कि निवने लिखित में कौन खरीफ की फसल नहीं है आपके दो फसल होते है रभी और खरीफ तो आपसे पूछ रहा है कि खरीफ की फसल कौन नहीं होती है तो अगर बात करते हैं खरीफ की फसल का तो यह आपका चावल खरीफ का फसल में आता है गेहू जो है आपका अगर हम बात करते हैं खरीफ फसल की तो वो जो हमारी होती है गेहू नहीं होता है हमारा खरीफ फसल चावल गन्ना का पास ये सारे खरीफ की पसल है और गेहूं खरीफ की फसल नहीं होती है यानि option number B next इसी तरीके से वह कौन सा राज है जो गेहूं की खेती नहीं करता है बोल रहाएक वह कौन सा राज है जहां कि गेहूं की खेती नहीं होती है गेहूं जो कि बहुत ही जादा इंडिया में गेहूं का आटक का उपयोग होता है तो पुछ रहा है कौन से स्टेट में गेहूं की खेती होती ही नहीं है तो वो है आपके तामिल नाड़ा महारास्ट में गेहूं की खेती हमारी होती है करनाटक में भी होती है पस्छिम बंगा करते हैं तो भारत में किस खादी फशल का उतपादन सबसे ज़्याद list है करें पूरे इंडिया में कौन सा खादी फशल है जिसका उतपादन सबसे ज़्यादा होता है तो वह आपका चावल यानी की option number B फिर अगर हम बात करते हैं, खरीफ की फशल नहीं होता है तो यहाँ पर हम ने देखा कि कपास, मक्का, मुंगफली आप यहां से इसके रिस्ट भी बना सकते हो कपास, मंगा, मक्का, मुंगफली, गंणा, चावल यह सारे घरीव की फसल में आ रहные तो जो नहीं आ रहे है वो आपका गेहूं सरसो ये सारे खरीव के फसल में नहीं आते हैं फिर अगर हम बात करते हैं तो किस फसल के लिए पानी की अधिकता आवस्यक है लेकिन जमाव नहीं करें कौन से फसल है जिसके उत्पादन के लिए पानी की अधिकता जरूरी होते है लेकिन उसका जमाव जरूरी नहीं होता है जैसे कि आप देखते हों कि खेतों में जाते होंगे तो धान का जो फसल होता है उसमें पानी का जमाव दे दिया जाता है ये सारे फसलों में दे दिया जाता है तो कौन सा फसल है जिसमें जबाव नहीं दिया जाता है तो वो है आपका चाय यानि की option number C फिर हमसे पूछ रहा है कि खरीफ की फसल काटी कब जाती है उपर हमने देखा कि खरीफ की फसल में हमारे चावल आ गए कपास आ गए मुंग फली आ गए यह सारे खरीफ की फसल है तो हमसे पूछ रहा है कि खरीफ की फसल जो है उसे जब काटते कब है तो खरीफ की फसल की बात करें तो उसे नवंबर के जो स्टारिंग नवंबर मुंत में स्टारिंग में काटा जाता है यानि की option number C नेक्स्ट इसी तरीके से बात करें तो निमलिखित में से कौन सा सहर अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है पूरे भारत में कौन सा ऐसा सहर है जो की अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है उपर हमने देखा कि चावल गेगों जो है टामिल्नाडों में नहीं होती है तो कौन सा फसल है जो कि माहराश्ट में नहीं होती है तो बात करें तो हम रवर जो है हमारा माहराश्ट में नहीं पैदा होती है याने की option number d नेक्स्ट है रेशा फसले निमने लिखी तो में इसे कौन सी है किरा रेशा फसले हम किसे कहते हैं तो अगर रेशा फसले की बात करते हैं तो हम कपास को रेशा फसल करते हैं तो आपके तीन आपसन्स में कपास हैं उसके बाद जो जूट है उसे हम रेशा फसल करते हैं और सन को करते हैं जिसमें कि रेशा हैं होती हैं कपास सन जूट ना कि हम रेशा फसल देखें तो हमने मक्का को लगा दिया वो आपका गलत हो जाएगा कपास सन जूट ये सारे रेशा फसल होते हैं यानि की ऑप्सन नमब यहां पर तो ऐसे भी हम अग्रिकल्चर की ही बात करते हैं, फार्मिंग की ही बात करते हैं, तो जूम आपका एक क्रिशी का ही तरीका है, यानि की आपसर नम्मर डी, तो आज क्लिए बस इतना ही, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, याप हमें लाइक, कमेंट और सेर करके जर